Audio Jungle.
Hamirpur block युवा कांग्रेस के अध्यक्ष अश्विनी कुमार ने कहा कि इस महामारी के दौर में सरकार अपना मानसिक संतुलन पूरी तरह से खो चुकी है। एक तो इस महामारी की वजह से चारों तरफ युवा लोग बेरोजगारी की मार मार झेल रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ महामारी के डर के साय में जीने को मजबूर हैं। अश्विनी कुमार ने कहा कि हमीरपुर मेडिकल कॉलेज में रखी गई बतालीस स्टाफ नर्स को आज बाहर का रास्ता दिखा दिया गया, जबकि उनको पुरस्कृत किया जाना चाहिए था। उन्होंने महामारी के समय में अपनी जान हथेली में रखकर हमीरपुर के कोविड मरीजों की देखभाल की और उनका ख्याल रखा और दूसरी लहर को जल्द से जल्द खत्म करने में अहम भूमिका निभाई, लेकिन आउटसोर्सिंग के नाम पर उनको फिर आज बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि जब इस समय महामारी का समय चल रहा है और मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा चाहिए, ऐसे समय में स्वास्थ्य विभाग के किसी भी स्वास्थ्य कर्मी को निकालना न केवल सरकार की अदूरदर्शिता को दर्शाता है, बल्कि उनके निकम्मेपन और नालायकी का भी एक बहुत बड़ा उदाहरण है। युवा कांग्रेस स्टाफ नर्सेज के साथ खड़ी है और सरकार से गुजारिश करती है कि जल्द से जल्द इन स्टाफ नर्स को बहाल किया जाए, अन्यथा युवा कांग्रेस मेडिकल कॉलेज के सामने धरना प्रदर्शन करेगी। पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।
Audio Jungle.